तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आज हमारा जो है लॉस कैसे हुआ, और लॉस की एक स्ट्राइक प्राइस जो थी वो थी इकतालीस चार सौ की पीई, इकतालीस चार सौ की पुट थी, और हमने किस तरह से ट्रेड लिया था वो अभी वन मिनट टाइम फ्रेम पर 5 EMA का यूज़ करते हुए, तो आज इन्हीं सब बातों का डिस्कस इस वीडियो में करेंगे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप अगर यहाँ पर देखेंगे तो मार्केट ने गैप अप दे दिया, ठीक है दोस्तों। मार्केट ने एक अच्छा खासा गैप अप यहाँ पे हमें दे दिया, और उसके बाद क्या किया मार्केट ने, यहाँ से गैप अप देने के बाद एक बड़ी रेड कैंडल और उसकी विक बना दी, ठीक है दोस्तों। विक बनाने के बाद मार्केट ने यहाँ से रिकवरी करी और लगातार एकदम से एक दो तीन चार, मतलब चार ग्रीन कैंडल बना दी, ठीक है दोस्तों। चार ग्रीन कैंडल बनाने के बाद हमारे पास जो लेवल था वो था इकतालीस एक सौ पचास का, और इस लेवल से हम ये सोच रहे थे कि यहाँ पर इस लेवल से मार्केट जो है डाउन ऐसे ओपनिंग करी और मार्केट ऐसे डाउन ट्रेंड में चला जाएगा, रिटेस्ट करके इसको यहाँ पे एक बार रिटेस्ट करके डाउन ट्रेंड में चला जाएगा, हमने ऐसी एक्सपेक्टेशन लगा रखी थी। बट उसके साथ साथ जो हमारी विक्स थी, इंडिया विक्स, वो बारह पर आ गई थी, और इंडिया विक्स जो लो थी, तो इसी की वजह से हमारे पुट का प्रीमियम जो था वो बढ़ नहीं रहा था और ना ही उसके अंदर कोई चेंजेस देखने के लिए मिले हमें। तो यहाँ पर देखिए कि ये तीन चार कैंडल बनाने के बाद इस कैंडल ने अलर्ट दिया, और अगली जो कैंडल थी यहाँ पर हमने क्या किया, स्टॉप लॉस रखा और इसकी क्रॉसिंग पर हमने बाइंग करी। अब यहाँ पर मिस्टेक क्या हुई दोस्तों, जो हमसे मिस्टेक हुई वो हुई कि हम क्या कहते हैं कि 5 EMA से 5 EMA से दूर हो कैंडल के, मान लीजिए यहाँ से अगर ट्रेंड चल रहा है तो एक कैंडल स्टिक बनेगी, फिर दूसरी जो कैंडल स्टिक बनेगी वो थोड़ा दूर बनेगी, तब जाकर थोड़ा ऐसे का सीन थोड़ा दूर हो, पर यहाँ पर दूर नहीं बनी थी, वो वो पास में ही थी। लगभग तीन कैंडल वाला क्राइटेरिया हमारा फिलअप था। उसके बाद इसने जैसे ही लो क्रॉस किया हमने एंट्री बनाई, एंट्री बनाने के साथ साथ एसएल रखा, एसएल रखा, मार्केट थोड़ा सा नीचे आया, फिर एकदम से एसएल खा लिया। और ये एक ट्रेड थी दोस्तों जहाँ पर हमें स्टॉप लॉस लेना पड़ा, और इसी के साथ हमारा दिन का भी ज़्यादा ओवर ट्रेड इसके बाद हमने नहीं करी, क्योंकि दो बार, एक बार ट्रेड के अंदर अगर लॉस हो गया तो अकाउंट क्लोज कर देंगे अगर आपके पास थोड़ा सही कैपिटल है तो। हम फ़िलहाल अभी थोड़े लो कैपिटल के साथ इसे ट्रेड कर रहे हैं ताकि आपको मंथली पीएनएल दिखा सकें। तो हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा बनाकर दिखाना चाहते हैं इस मार्केट में, पर यहाँ पर उल्टा ही हो गया क्योंकि यहाँ से मार्केट ने स्टॉप लॉस की तरफ रिकवर कर लिया। उसके बाद दोस्तों हमने एक ट्रेड यहाँ पर भी एनालाइज करी थी, यहाँ पर एनालाइज करी। उसके बाद सेम जो बात हुई वो यही कि यहाँ पर एक बड़ी रेड के, बड़ी ग्रीन कैंडल बनी और अलर्ट कैंडल थी ये। स्टॉप लॉस यहाँ पर रखा, इसकी लो पर क्रॉसिंग करी, बाइंग बनाई और थोड़ा मार्केट साइडवेज हुआ। जब साइडवेज भी हुआ मार्केट तब भी प्रीमियम जो था वो ना तो चेंज हो रहा था इंडिया विक्स की वजह से, इंडिया विक्स की वजह से, क्योंकि वो इंडिया विक्स 12 के आसपास आकर खड़ा हुआ था और साइडवेज मार्केट में प्रीमियम गल रहा था और ना ही प्रीमियम का रेट जो था चेंज हो रहा था। तो इस वजह से ये आज की हमारी मिस्टेक रही। और आप देख, आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप एक ये देख लीजिए, यहाँ पर ये देखिए इस प्रीमियम के अंदर, इस स्ट्राइक प्राइस के अंदर प्रीमियम जो था वो तेज़ी से डिक्रीज़ होता हुआ चला गया, तेज़ी से डिक्रीज़ होता हुआ चला गया। बट ओ आई डाटा जो था वो इसका विपरीत था, वो डिफ-, डिफरेंट चीज़ में बात कर रहा था क्योंकि ओ आई डेटा इसके अंदर स्ट्रॉन्ग बन रहा था। तो ये थी दोस्तों आज की इस वीडियो, ये थी आज की इस, ये थी आज की वीडियो दोस्तों। आई होप आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।